हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with philosopher Baba में। जितने भी लोगों ने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर किया है, उन सभी लोगों को दिल से धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. और हम सभी, आप सभी लोगों को जैसा कि पता होगा कि हम सभी लोगों ने पॉलिटी की सीरीज़ शुरू करी थी UPPSC RO ARO के लिए, Allahabad high court RO ARO के लिए, और जो भी आपकी super TET, S TET, TET जो भी आने वाली परीक्षाएं हैं उन सभी के लिए हम लोग अपना जीएस का पोर्शन कवर कर रहे हैं। जिस श्रृंखला में हमने भारतीय राज्य व्यवस्था की शुरुआत करी थी, जिसके हम लोगों ने दो लेक्चर कवर कर लिए थे, जिसमें से पहले लेक्चर में हमने भारतीय राज्य व्यवस्था के बारे में समझा था, भारतीय संविधान के बारे में समझा था और प्रस्तावना और कंपनी का शासन के बारे में समझा था। अब हम आज बिना किसी देरी के कंपनी के शासन के आगे के पॉइंट को समझेंगे, उसके बिंदुओं को समझेंगे। तो कंपनी के आगे के शासन में है ताज का शासन, जो कि है अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक, रूल ऑफ the crown. तो इसमें हमको पहला पढ़ना है अट्ठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम, government of India act of 1858। इस महत्वपूर्ण कानून का निर्णय अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद किया गया, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या सिपाही विद्रोह भी कहा जाता है। भारत के शासन को अच्छा बनाने वाला अधिनियम नाम के प्रसिद्ध इस कानून ने ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया और गवर्नर, क्षेत्रों और राजस्व संबंधी शक्तियां ब्रिटिश राजशाही को हस्तांतरित कर दी। इस अधिनियम की विशेषताओं की अगर बात करें तो इसकी पहली विशेषता यह थी जिसके तहत भारत का शासन सीधे महारानी विक्टोरिया के अधीन चला गया। गवर्नर जनरल का पद नाम बदलकर भारत का वायसराय कर दिया गया। वह भारत में ब्रिटिश ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि बन गया। लॉर्ड कैनिंग, ये याद रखने वाला पॉइंट है, लॉर्ड कैनिंग भारत के प्रथम वायसराय बने। इस अधिनियम के नियंत्रण बोर्ड और निदेशक कोर्ट समाप्त कर भारत में शासन की द्वैध प्रणाली समाप्त कर दी गई। एक नए पद भारत के राज्य सचिव का सृजन किया गया, जिसमें भारतीय शासन पर संपूर्ण नियंत्रण की शक्ति निहित थी। यह सचिव ब्रिटिश कैबिनेट का सदस्य था और ब्रिटिश अंततः संसद के प्रति उत्तरदायी थी। भारत सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय परिषद का गठन किया गया, जो एक सलाहकार समिति थी। परिषद का अध्यक्ष भारत सचिव को बनाया गया। इस कानून के तहत भारत सचिव की परिषद का गठन किया गया, जो एक निगमित निकाय थी और जिसे भारत और इंग्लैंड में मुकदमा करने का अधिकार था। इस पर भी मुकदमा किया जा सकता था। अट्ठारह सौ अट्ठावन के कानून का प्रमुख उद्देश्य प्रशासनिक मशीनरी में सुधार था, जिसके माध्यम से इंग्लैंड में भारतीय सरकार का अधीक्षण और उसका नियंत्रण हो सकता था। इसने भारत में प्रचलित शासन प्रणाली में कोई विशेष परिवर्तन नहीं किया गया। अब हम बात करते हैं अट्ठारह सौ इकसठ, अट्ठारह सौ बानवे और उन्नीस सौ नौ के भारत परिषद अधिनियम के बारे में।
तो अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के बाद ब्रिटिश सरकार ने महसूस किया कि भारत में शासन चलाने के लिए भारतीयों का सहयोग लेना जरूरी है। इस सहयोग नीति के तहत ब्रिटिश संसद ने अठारह सौ इकसठ, बानवे और 1909 में तीन नए अधिनियम पारित किए। अठारह सौ इकसठ का भारत परिषद अधिनियम भारतीय संवैधानिक और राजनैतिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण अधिनियम था। अगर हम अठारह सौ इकसठ के भारत परिषद अधिनियम की बात करें तो इसके द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत की गई। इस प्रकार वायसराय कुछ भारतीयों को विस्तारित परिषद में गैर सरकारी सदस्यों के रूप में नामांकित कर सकता था। अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीयों, बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को विधान परिषद में मनोनीत किया था। इस अधिनियम ने मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसियों को विधायी शक्तियाँ पुनः देकर विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत की थी। इस प्रकार इस अधिनियम ने रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा शुरू हुई केंद्रीकरण की प्रवृत्ति को उल्टा दिया और 1833 के चार्टर अधिनियम के साथ ही अपने चरम पर पहुँच गया। इस विधायी विकास की नीति के कारण 1937 तक प्रांतों को संपूर्ण आंतरिक स्वायत्तता हासिल हो गई थी। बंगाल, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और पंजाब में क्रमशः अठारह सौ बासठ, अठारह सौ छाछठ और अठारह सौ सत्तानबे में विधान परिषद का गठन हुआ। इसने वायसराय को परिषद में कार्य संचालन के लिए अधिक नियम और आदेश बनाने की शक्तियाँ प्रदान की। इसने लॉर्ड कैनिंग द्वारा अठारह सौ उनसठ में प्रारंभ की गई पोर्टफोलियो प्रणाली को भी मान्यता प्रदान कर दी, जिसके अंतर्गत वायसराय की परिषद का एक सदस्य एक या अधिक सरकारी विभागों द्वारा प्रभारी बनाया जा सकता था। इसे इस विभाग में काउंसिल की ओर से अंतिम आदेश पारित करने का अधिकार था, यानी वायसराय की परिषद का कोई एक सदस्य एक या एक से अधिक सरकारी विभागों का प्रभारी बनाया जा सकता था। और इसने वायसराय को आपातकाल में बिना काउंसिल की संस्तुति के अध्यादेश जारी करने के लिए अधिकृत किया। ऐसे अध्यादेश की अवधि मात्र छह माह होती थी। अठारह सौ बानबे के अधिनियम की विशेषताओं की अगर बात करें तो इसके माध्यम से केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में अतिरिक्त यानी गैर सरकारी सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई। हालाँकि बहुमत सरकारी सदस्यों का ही रहता था। इसने विधान परिषदों के कार्यों में वृद्धि कर उन्हें बजट पर बहस करने और कार्यपालिका के प्रश्नों का उत्तर देने के लिए अधिकृत किया। इसमें केंद्रीय विधान परिषद और बंगाल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स में गैर सरकारी सदस्यों के नामांकन के लिए वायसराय की शक्तियों का प्रावधान किया। इसके अलावा प्रांतीय विधान परिषदों में गवर्नर को जिला परिषद, नगर पालिका, विश्वविद्यालय, व्यापार संघ, जमींदारों और चैम्बर ऑफ कॉमर्स की सिफारिशों पर गैर सरकारी सदस्यों को नियुक्त करने की शक्ति दी। इस अधिनियम ने केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों दोनों में गैर सरकारी सदस्यों की नियुक्ति के लिए एक सीमित और परोक्ष रूप से चुनाव का प्रावधान किया। हालाँकि चुनाव शब्द का अधिनियम में प्रयोग नहीं हुआ था, इसे निश्चित निकायों की सिफारिश पर की जाने वाली नामांकन की प्रक्रिया कहा गया।
अगर 1909 के अधिनियम की विशेषताओं की बात करें तो इस अधिनियम को मार्ले मिंटो रिफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। उस समय लॉर्ड मार्ले इंग्लैंड में भारत के राज्य सचिव थे और मिंटो भारत में वायसराय थे। इसने केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद के आकार में काफ़ी वृद्धि की। केंद्रीय परिषद में इनकी संख्या 16 से 60 हुई और प्रांतीय विधान परिषदों में इनकी संख्या समान नहीं थी। इसने केंद्रीय परिषद में सरकारी बहुमत को बनाए रखा, लेकिन प्रांतीय परिषदों में गैर सरकारी सदस्यों के बहुमत की अनुमति थी। इसने दोनों स्तरों पर विधान परिषदों के चर्चा कार्यों का दायरा बढ़ाया। उदाहरण के तौर पर अनुपूरक प्रश्न पूछना, बजट पर संकल्प रखना आदि। इस अधिनियम के अंतर्गत पहली बार किसी भारतीय को वायसराय और गवर्नर की कार्य परिषद के साथ एसोसिएशन बनाने का प्रावधान किया गया। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने। इन्हें विधि सदस्य बनाया गया। ये याद रखना कि सदस्य सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो थे वायसराय की कार्यपालिका परिषद के पहले भारतीय सदस्य बने थे। इस अधिनियम ने पृथक निर्वाचन के आधार पर मुस्लिमों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया। इसके अंतर्गत मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही कर सकते थे। इस प्रकार इस अधिनियम ने सांप्रदायिकता को वैधानिकता प्रदान की और लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन के रूप में जनक कहा गया। यानी कि अगर आपसे पूछे कि सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे कहा जाता है तो लॉर्ड मिंटो को कहा जाता है। इसने presidency corporation, chambers of commerce, विश्वविद्यालयों और जमींदारों के लिए अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान भी किया। अब हम बात करते हैं भारत शासन अधिनियम 1919 की। 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश सरकार ने पहली बार घोषित किया कि उसका उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना था। क्रमिक रूप से 1919 में भारत शासन अधिनियम बनाया गया, जो 1921 से लागू हुआ। इस कानून को मांटेग्यू चेम्सफोर्ड भी का सुधार कहा जाता है। मांटेग्यू भारत के राज्य सचिव थे और चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। अधिनियम की विशेषताएं क्या थी? केंद्रीय और प्रांतीय विषयों की सूची की पहचान कर उन्हें पृथक कर राज्यों पर केंद्रीय नियंत्रण कम किया गया। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों को अपनी सूचियों के विषयों पर विधि विधान बनाने का अधिकार प्रदान किया गया, लेकिन सरकार का ढांचा केंद्रीय और एकात्मक ही बना रहा। इसने प्रांतीय विषयों को पुनः दो भागों में विभक्त किया, हस्तांतरित और आरक्षित। हस्तांतरित विषयों पर गवर्नर का शासन होता था। इस कार्य में वह उन मंत्रियों की सहायता लेता था जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी थे। दूसरी ओर आरक्षित विषयों पर गवर्नर कार्यपालिका परिषद की सहायता से शासन करता था, जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। शासन की इस दोहरी व्यवस्था को द्वैध यानी डाई आर्को से व्युत्पन्न शासन व्यवस्था कहा गया, यानी द्वैध शासन व्यवस्था यानी डायर्की। ये यूनानी शब्द डाई और आर्को से शब्द मिलकर बना है। हालाँकि यह व्यवस्था काफ़ी हद तक असफल रही। इस अधिनियम ने पहली बार देश में द्विसदनीय व्यवस्था और प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था प्रारंभ की।
इस प्रकार भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था बनी, यानी राज्यसभा और लोकसभा। दोनों सदनों के बहुसंख्यक सदस्यों को प्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से निर्वाचित किया जाता था। इसके अनुसार वायसराय की कार्यकारी परिषद के छह सदस्यों में से कमांडर इन चीफ को छोड़कर तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था। इसने सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व पर एक योजना की घोषणा की। इसे आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन के सिद्धांत को विस्तारित कर दिया। इस कानून ने संपत्ति, कर या शिक्षा के आधार पर सीमित संख्या में लोगों को मताधिकार प्रदान किया था। इस कानून ने लंदन में भारत के उच्च आयुक्त के कार्यालय का सृजन किया और अब तक भारत सचिव द्वारा किए जा रहे कुछ कार्यों को उच्चायुक्त को क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। इससे एक लेख लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। अतः 1926 में सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का भी गठन हुआ। इसने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया और राज्य विधानसभाओं को अपना बजट स्वयं बनाने के लिए अधिकृत कर दिया। इसके अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया, जिसका कार्य 10 वर्ष बाद जांच करने के बाद अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना था। इसी बीच में आता है साइमन कमीशन। ब्रिटिश सरकार ने नवंबर 1927 में, यानी निर्धारित समय से दो वर्ष पूर्व ही, नए संविधान में भारत की स्थिति का पता लगाने के लिए सर जॉन साइमन के नेतृत्व में सात सदस्यीय वैधानिक आयोग के गठन की घोषणा की। आयोग के सभी सदस्य ब्रिटिश थे, इसीलिए सभी दलों ने इसका बहिष्कार किया। आयोग ने 1930 में अपनी रिपोर्ट पेश की तथा द्वैत शासन प्रणाली, राज्यों में सरकारों का विस्तार, ब्रिटिश भारत के संघ की स्थापना एवं सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखने आदि की सिफारिशें की। आयोग के प्रस्तावों पर विचार करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश भारत और भारतीय रियासतों के प्रतिनिधित्व के साथ तीन गोलमेज सम्मेलन किए। इन सम्मेलनों में हुई चर्चा के आधार पर संवैधानिक सुधारों पर एक श्वेत पत्र तैयार किया गया, जिसे विचार के लिए ब्रिटिश संसद की संयुक्त प्रवर समिति के समक्ष रखा गया। इस समिति की सिफारिशों, जिसमें कुछ संशोधन किया गया, उसको भारत परिषद अधिनियम 1935 में क्या किया गया, शामिल किया गया। फिर इसके बाद आता है सांप्रदायिक अवार्ड। अगर हम आपको बात करें इसकी साइमन कमीशन की, तो साइमन कमीशन की अगर हम बात करें तो साइमन कमीशन का विरोध भी हुआ था, क्योंकि साइमन कमीशन में बात ये थी कि जो इसमें कमेटी बनी थी Simon commission sir John Simon की अध्यक्षता में, तो इसमें जो अंग्रेज़ थे इसमें टोटल सात अंग्रेज़ थे और सारे के सारे अंग्रेज ही थे। अब देखो जो पीड़ा थी, अब देखो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड में एक पॉइंट रखा गया था कि हर दस साल पे इस रिपोर्ट में जो भी बातें की गई हैं उसका रिव्यू किया जाएगा। अब देखो उसमें जो भी बातें की गई थी उसका भुक्तभोगी तो भारतीय थे, लेकिन अब इसकी जो कमेटी बनी है उसमें सारे के सारे अंग्रेज हैं, तो भारतीयों को ये लगा कि यार हमारी पीड़ा तो हम में से कोई एक समझेगा ना, ना कि अंग्रेज समझेंगे। और अंग्रेज अगर आते हैं इंडिया में इस रिपोर्ट का जायजा लेने के लिए तो वो तो अपने हिसाब से रिपोर्ट तैयार करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर क्या हुआ होता है कि यहाँ पे सभी लोग मिल करके साइमन के आने से पहले ही गो बैक साइमन का नारा देने लग जाते हैं। फिर साइमन जो होते हैं वो आते हैं 1923 में अपनी रिपोर्ट देते हैं और फिर बाद में उसी समय पर लॉर्ड बेकनहेड क्या करता है, भारतीयों को चुनौती दे देता है कि अगर तुम में इतना ही जोश है हमारा विरोध करने का तो तुम अपना संविधान खुद बना लो, अपना संविधान बना करके अपने सभी दलों को अपने सभी दलों को क्या करो, संतुष्ट कर लो। क्योंकि अंग्रेज जानते थे कि इनके दलों में एकता तो है नहीं, अगर एकता नहीं तो अगर ये लोग अपना संविधान बना भी लेंगे तो ये लोग अपने दलों को संतुष्ट नहीं कर पाएंगे। लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि उसके बाद संविधान भी बना, नेहरू प्रस्ताव अस्वीकृत हो जाता है लेकिन उसके बाद स्वीकृति भी मिल जाती है और बाद में संविधान भी बनता है और लोगों ने इसको स्वीकार भी कर लिया होता है। वो बात अलग है कि इसके लिए कई सारी कुर्बानियाँ भी देखने को मिलती है, कई सारे मतभेद भी देखने को मिलते हैं, तो वो इतिहास का पार्ट है। जब मैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाऊंगा तब आपको वहाँ पर ये सारी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। अब हम बात करते हैं सांप्रदायिक अवार्ड की, यानी कम्युनल अवार्ड की, जिसको सांप्रदायिक पंचाट भी कहते हैं। ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने अगस्त 1932 में अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व पर एक योजना की घोषणा की। इसे कम्युनल अवार्ड या सांप्रदायिक अवार्ड के नाम से जाना गया। अवार्ड ने न सिर्फ मुस्लिम, सिख, ईसाई, यूरोपियन और आंग्ल भारतीयों के लिए अलग अलग निर्वाचन व्यवस्था का विस्तार किया, बल्कि इसे दलितों के लिए भी विस्तारित कर दिया। दलितों के लिए अलग निर्वाचन व्यवस्था से गांधी बहुत व्यथित हुए और उन्होंने अवार्ड में संशोधन के लिए पूना की यरवदा जेल में अनशन प्रारंभ कर दिया। अंततः कांग्रेस नेताओं और दलित नेताओं के बीच एक समझौता हुआ, जिसे पूना समझौता के नाम से जाना गया, यानी पूना पैक्ट। इसमें संयुक्त हिंदू निर्वाचन व्यवस्था को बनाए रखा गया और दलितों के स्थान भी आरक्षित कर दिए गए। अब हम बात करते हैं भारत शासन अधिनियम 1935। अब देखो, सांप्रदायिक पंचाट, पूना पैक्ट और जो आपने पढ़ा साइमन कमीशन, इसको बताना इसलिए ज़रूरी था ताकि जब आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ो तो आपको ये कहानी पता चले, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री और पॉलिटी दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब हम बात करते हैं भारत शासन अधिनियम 1935 की। तो यह अधिनियम भारत में पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन में एक मील का पत्थर साबित होता है। यह एक लंबा और विस्तृत दस्तावेज था जिसमें 321 धाराएं और 10 अनुसूचियां थीं। इसकी विशेषता क्या थी? इसने अखिल भारतीय संघ की स्थापना की जिसमें राज्य और रियासतों को एक इकाई तरह माना गया। अधिनियम ने केंद्र और इकाइयों के बीच तीन सूची, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के आधार पर शक्तियों का बंटवारा कर दिया। अवशिष्ट शक्तियां वायसराय को दी गई, लेकिन यह संघीय व्यवस्था कभी अस्तित्व में नहीं आई क्योंकि देसी रियासतों ने इन्हें शामिल होने से मना कर दिया। इसमें इसने प्रांतीय में प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था समाप्त कर दी, लेकिन प्रांतीय स्वायत्तता का शुभारंभ किया। राज्यों को अपने दायरे में रहकर स्वायत्त तरीके से तीन पृथक क्षेत्रों में शासन का अधिकार दिया गया। इसके अतिरिक्त अधिनियम ने राज्यों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की, यानी गवर्नर को राज्य विधान परिषदों के लिए उत्तरदायी मंत्रियों की सलाह पर काम करना आवश्यक था। यह व्यवस्था उन्नीस सौ सैंतीस में शुरू की गई और उन्नीस सौ उनतालीस में इसे समाप्त कर दिया गया। इसने केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली का शुभारंभ किया। परिणामतः संघीय विषयों को स्थानांतरित और आरक्षित विषयों में विभक्त करना पड़ा। हालांकि यह प्रावधान कभी लागू नहीं हो सका था। इसने 11 राज्यों में से 6 में द्विसदनीय व्यवस्था प्रारंभ की। इस प्रकार बंगाल, बंबई, मद्रास, बिहार संयुक्त प्रांत और असम में द्विसदनीय विधान परिषद और विधानसभा बन गई। हालांकि इन पर कई प्रकार के प्रतिबंध थे। इसने दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग के लिए अलग से निर्वाचन की व्यवस्था कर सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का विस्तार कर दिया था। इसने भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन द्वारा स्थापित भारत परिषद को समाप्त कर दिया। इंग्लैंड में भारत सचिव को सलाहकारों की टीम मिल गई। इसने मताधिकार का विस्तार किया तथा लगभग 10 प्रतिशत जनसंख्या को मत देने का अधिकार मिल गया। इसके अंतर्गत देश की मुद्रा और साख पर नियंत्रण के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई, यानी आरबीआई क्या हो जाएगा, इस्टेब्लिश हो जाएगा। इसने न केवल संघीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की, बल्कि प्रांतीय सेवा आयोग और दो या अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग की भी स्थापना की। इसके तहत उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की भी स्थापना हुई। ये आपको कई सारी किताबों में देखने को नहीं मिलेगा, जो पॉइंट मैंने आपको दिए हैं तो ये मस्ट है आपको याद करना। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट की बात करें तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने घोषणा की कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा। इसके बाद सत्ता उत्तरदायी भारतीय हाथों में सौंप दी जाएगी। इस घोषणा पर मुस्लिम लीग ने आंदोलन किया और भारत के विभाजन की बात कही। 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार ने फिर स्पष्ट किया कि 1946 में गठित संविधान सभा द्वारा बनाया गया संविधान उन क्षेत्रों में लागू नहीं होगा जो इसे स्वीकार नहीं करेंगे। इसी दिन 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने विभाजन की योजना पेश की, जिसे माउंटबेटन योजना कहा गया। इस योजना को कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने स्वीकार कर लिया। इस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस बनकर उसे लागू कर दिया गया। इसकी विशेषताओं की अगर बात करें तो इसने भारत में ब्रिटिश राज समाप्त कर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र और संप्रभु राष्ट्र घोषित कर दिया। इसने भारत का विभाजन कर दो स्वतंत्र डोमिनियनों संप्रभु राष्ट्र भारत और पाकिस्तान का सृजन किया। उन्हें ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता थी। इसने वायसराय का पद समाप्त कर दिया और इसके स्थान पर दोनों डोमिनियन राज्यों में गवर्नर जनरल पद का सृजन किया, जिसकी नियुक्ति नए राष्ट्र की कैबिनेट की सिफारिश पर ब्रिटेन के ताज को करनी थी। इन पर ब्रिटेन की सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होना था। इसने दोनों डोमिनियन राज्यों संविधान सभाओं को अपने देशों का संविधान बनाने और उसके लिए किसी भी देश के संविधान को अपनाने की शक्ति दी। सभाओं को यह भी शक्ति थी कि वे किसी भी ब्रिटिश कानून को समाप्त करने के लिए कानून बना सकती थी, यहाँ तक कि उन्हें स्वतंत्रता अधिनियम को भी निरस्त करने का अधिकार था। इसने दोनों डोमिनियन राज्यों की संविधान सभाओं को यह शक्ति प्रदान की कि वे नए संविधान का निर्माण एवं कार्यान्वित होने तक अपने अपने संबंधित क्षेत्रों के लिए विधानसभा बना सकती थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ब्रिटिश संसद में पारित हुआ कोई भी अधिनियम दोनों डोमिनियनों पर लागू नहीं होगा जब तक कि दोनों डोमिनियन इस कानून को मानने के लिए कानून नहीं बना लेंगे। इस कानून ने ब्रिटेन में भारत सचिव का पद समाप्त कर दिया। इसकी सभी शक्तियां राष्ट्रमंडल मामलों के राज्य सचिव को स्थानांतरित कर दी गई। इसने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता का समापन की घोषणा की। इसके साथ ही आदिवासी क्षेत्र समझौता संबंधी पर भी ब्रिटिश हस्तक्षेप समाप्त हो गया। इसने ब्रिटिश शासक को विधेयकों पर मताधिकार उन्हें स्वीकृति करने को अधिकार से वंचित कर दिया, लेकिन ब्रिटिश शासक के नाम पर गवर्नर जनरल को किसी भी विधेयक को स्वीकार करने का अधिकार प्राप्त था। इसके अंतर्गत भारत के गवर्नर जनरल एवं प्रांतीय गवर्नरों को राज्यों का संवैधानिक प्रमुख नियुक्त किया गया। इन्हें सभी मामलों पर राज्यों की मंत्रिपरिषद के परामर्श पर कार्य करना होता था। इसने शाही उपाधि से भारत का सम्राट शब्द समाप्त कर दिया।
इसने भारत के राज्य सचिव द्वारा सिविल सेवा में नियुक्तियाँ करने और पदों में आरक्षण करने की प्रणाली समाप्त कर दी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व के सिविल सेवा कर्मचारियों को वही सुविधाएँ मिलती रहीं जो उन्हें पहले से प्राप्त थी। 14 से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि को भारत में ब्रिटिश शासन का अंत हो गया और समस्त शक्तियाँ दो नए स्वतंत्र डोमिनियन भारत और पाकिस्तान को ट्रांसफ़र कर दी गई। लॉर्ड माउंटबेटन नए डोमिनियन भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई। 1946 में बनी संविधान सभा को स्वतंत्र भारतीय डोमिनियन की संसद के रूप में स्वीकार कर लिया गया था। तो ये था आपका भारत शासन अधिनियम तक का पूरा टॉपिक, जो कि था आपका ताज का शासन अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का। दोस्तों, अभी आपने एक शब्द पढ़ा है डोमिनियन। आपको मैं बता दूं कि डोमिनियन शब्द का मतलब क्या होता है। मान के चलो ये पूरी दुनिया है, इस पूरी दुनिया पे किसका राज है? अंग्रेजों का। और ये भारत है हमारा, मान लो ये पूरी दुनिया है, इस पे राज है अंग्रेजों का, और ये हमारा भारत देश है। अब इस भारत देश में क्या होगा कि ये भारत देश अगर कहे कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, यानी पूर्ण रूप से स्वतंत्रता चाहिए, तो अब ये अंग्रेज क्या कहेंगे? ये अंग्रेज हैं, ब्रिटिशर्स हैं, ये कहेंगे कि तुमको चार चीज़ें छोड़ करके हम तुम तुमको अधिकार दे रहे हैं। चार चीज़ें कौन-कौन सी होंगी? सेना, रक्षा, संचार और वित्त। यानी वित्त, सेना, रक्षा, संचार, इन चार मामलों को छोड़कर तुम कोई भी डिसीजन लो, हम उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे। लेकिन जब भी वित्त, सेना, रक्षा और संचार संबंधी मामलों की बात आएगी तो उसमें डिसीजन हम लेंगे, यानी अंग्रेज लेंगे। तो ऐसे स्टेट्स को हम कहते थे डोमिनियन स्टेट्स। तो I hope कि आप लोगों को डोमिनियन स्टेट्स का कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा, आ गया होगा। यानी कि अगर कोई राष्ट्र जिसके, जिसके, जिसको अपनी सरकार बनाने की अनुमति मिल गई हो, लेकिन अगर उसको डोमिनियन स्टेट बोला जा रहा है तो इसका मतलब यही है कि रक्षा, सेना, संचार और वित्त के मामलों का अधिकार उसके पास नहीं है, उस गवर्नमेंट के पास, तो वो स्टेट डोमिनियन स्टेट कहा जाएगा। तो I hope कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और आपको historical background of Indian polity भी अच्छे से समझ में आ गई होगी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आता ही आता है। अब हम कल पढ़ेंगे संविधान सभा का निर्माण, उसके बाद फिर हमारे आर्टिकल शुरू हो जाएंगे, उसके बाद हमारी जो है कोर इंडियन पॉलिटी का जो सिलेबस है वो स्टार्ट हो जाएगा। आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी, और जितने भी लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है, लाइक किया है, शेयर किया है, उन सभी लोगों को फिर से धन्यवाद। और वो इसी तरीके से पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें और लोगों को बताते रहें इस चैनल के बारे में। और लगातार वीडियो आ रहे हैं और आते रहेंगे और सारा सिलेबस आपका जीएस का कवर करवाया जाएगा। और आप सभी लोग चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए और पढ़ते रहिए। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।